राधे राधे दोस्तों, सकट चौथ, गणेश चौथ आने वाली है। ये दोनों एक ही दिन होती है, उसी को गणेश चौथ कहते हैं, उसी को सकट चौथ कहते हैं। तो ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है कि बहुत सी बहुओं, बेटियों, बहनों को जो देश विदेश में बसे हुए हैं और बाहर सर्विस कर रहे हैं अपने देश में रह के तो उनको नहीं मालूम रहता है। तो मैंने सोचा चलो इसके लिए वीडियो बनाते हैं। तो आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन उसको पुश कर लीजिए, जिससे इस तरह की नई नई जानकारियाँ आपको मिलती रहेंगी। चलिए हम आपको बताते सकट चौथ कब मनाया जाता है। ये माओ मास के कृष्ण पक्ष में चतुर्थी के दिन सकट का त्यौहार मनाया जाता है। आज के दिन सकट माता की पूजा होती है। इस दिन स्त्रियाँ पूरे दिन निर्जल व्रत रख करके शाम को चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही फलाहार लिया जाता है। अब पूजा की क्या सामग्री ये मैं बता देती हूँ। इस पूजा में पूड़ी, पुआ, चार कच्ची, चार पक्की शकरकंदे, चार आलू कच्चे, चार पक्के आलू, चार अरबी कच्ची, चार पक्की अरबी, चार तिल के लड्डू, सुपारी, धूप, पूजा में बनाई जाने वाली अल्पना, फल, फूल और दो दीपक, एक आरती करने के लिए आरती दानी और धूप बत्ती वगैरह करने के लिए धूप होना चाहिए। ये हुई पूजा की सामग्री। तो फल जो हैं तो जो फल सीजन में मिलते हैं आजकल आजकल रसभरी आ रही है, अमरूद आ रहे हैं, केला है, आपको जो फल मिले इस सीजन के वो चढ़ाए जाते हैं। तो अब हम और इस दिन तिल का बहुत महत्व होता है। तिल को भून कर गुड़ के साथ कूट लिया जाता है, जिससे तिल का पहाड़ बनाया जाता है। पाटे पर चार पुतले बनाए जाते हैं, इन्हीं पुतला की पूजा होती है। तो इसमें कैसे चढ़ाया जाता है वो मैं आपको बताती हूँ। एक स्त्री चार पुए मतलब चार बार पुए चढ़ाएगी, वो भी दो पुए दो लड्डू करके चार बार उसको चढ़ाना रहता है। मतलब आठ पुए लग जाएँगे उसको, मतलब चार जोड़ी चढ़ाना रहते हैं और आठ लड्डू लग जाएँगे एक स्त्री को। तो इस तरह उनमें चढ़ाकर फल फूल चढ़ाइए और आरती करिए और वहाँ पर सुहाग लेने के लिए हम अल्पना बनाते हैं। उसके ऊपर पांच मिट्टी की गोल गोल बना के रखते हैं, उसमें सिंदूर चढ़ाकर फिर उसी से सुहाग लेते हैं। और इस दिन सिंघाड़े के हलवा बनता है, जिसको बर्फ़ी जैसा जमा दिया जाता है, उसको लपसी बोलते हैं, वो भी चढ़ाई जाती है और शकरकंडी का हलवा है, वो भी चढ़ाया जाता है। यही सब हम लोग व्रत वाले दिन, इस दिन खाते भी हैं। इस दिन नमक नहीं खाया जाता है। तो तिल के लड्डू वगैरह आपको बनाने नहीं आते हैं तो Ma ambe Rasoi में जाइए, ये सब चीज़ें, तिल के लड्डू और शकरकंद का हलवा, ये सब दिया हुआ है, आप वहाँ से देखिए और बनाइए। तो इसके बाद पूजा करने के बाद हम चंद्रमा की पूजा करते हैं। चंद्रमा को देखने के लिए हम हमारे घर से जहाँ से भी चंद्रमा दिखे वहाँ पर जाइए और एक लोटे में जल लेकर जाइए और जो सुपारी, इसे तिल के लड्डू जैसे बनते हैं उससे छोटी-छोटी सुपारी कहते हैं। एक, एक स्त्री एक छोटी सी सुपारी उसी की बना लें और वो लेकर जाएं और धूप लेकर जाएं और चंद्रमा को सात बार अर्घ दें। इस तरह पूजा करें। फिर इसके बाद आकर फलाहार करें। और पूजा करने में चार कथाएं भी होती हैं, तो चार कथाएं हम यदि बोलेंगे तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। चलिए एक हम गणेश जी की कथा आपको सुना देते हैं और चारों कथाएं हम आगे वीडियो बनाएंगे, आप उससे सुन लीजिएगा। यदि आपके पास कोई किताब वगैरह नहीं है कथा की तो आप उससे सुन लीजिएगा। चलिए गणेश चौथ की गणेश जी की कथा सुनाते हैं। एक भिक्षुक चुटकी में चावल एक चम्मच दूध लेकर द्वारे द्वारे गुहार लगा रहा था कि मेरी कोई खीर बना दे, परंतु सब उसका उपहास उड़ाकर उपेक्षा कर रहे देते थे। एक बुढ़िया बड़ी धार्मिक एवं दयालु थी। उसने गुहार सुनकर तुरंत खीर बनाने की अपनी सहमति दे दी। एक कटोरी में दूध और चावल में अंगीठी में चढ़ाया तो उबलने लगी, तो उसने उसे भगोने में चढ़ाया। खीर पुनः उबल कर बाहर गिरने लगी तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ कि उसने उस खीर को हंडे में चढ़ा दी। इतनी कम चावल में इतनी सारी खीर बनी जा रही है, तो इतनी ज़्यादा मात्रा में कैसे बढ़ती जा रही है, उसकी समझ में ना आया। खीर बनने के बाद उसने अपने घर में गणेश जी की मूर्ति का भोग लगाया। उस बीच भिक्षुक कहीं विचरण करने चला गया। जब वापस आया तो बुढ़िया ने उस खीर की मात्रा बढ़ने का पूरा वृत्तांत बताया तथा उससे आग्रह किया कि वह खीर खा ले। उसने कहा, मैं तो खीर खा चुका हूँ। बुढ़िया ने पूछा, कब? उसने बताया, जब तुमने गणेश जी का भोग लगाया था। बुढ़िया के आश्चर्य का ठिकाना न रहा और उसकी चुटकी भर चावल एवं दूध का चमत्कार समझ में आ गया। उसने तुरंत भिक्षुक को प्रणाम तथा वंदना की। भिक्षुक अपने वास्तविक रूप में गणेश भगवान के रूप में प्रकट होकर उस बुढ़िया को दर्शन देकर कृतार्थ किया। जैसे बुढ़िया की मनोकामना रथ पूर्ण हो, वैसे ही गणेश जी सबको दर्शन देकर सबको मनारा मनोरथ पूर्ण करे। बोलो, जय गणेश भगवान की जय। ये संकट माता और गणेश चौथ की कथा थी। ये एक कथा है। इसके अलावा चार कथाएँ और हैं। ये तो गणेश जी की कथा थी, इसके अलावा चार सकट माता की कथाएँ हैं, जिसकी वीडियो मैं बनाऊँगी। अलग अलग बनाऊँगी क्योंकि कथाएँ बड़ी हैं तो बड़ी वीडियो हो जाएगी, जैसा होगा आप देख लीजिएगा। और आपने को यदि ये मेरी विधि पूजन सब वगैरह पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा दूसरों को भी। चलिए अगली वीडियो मिलते हैं। राधे राधे।